अवैध मादक पदार्थ ब्राउन शुगर की तस्करी व बिक्री करने वाले तीन आरोपी क्राइम ब्रांच इंदौर की गिरफ्त में आ गए हैं। आरोपियों से कुल 120 ग्राम ब्राउन शुगर बरामद की गई। तस्करी में प्रयुक्त चार पहिया वाहन स्विफ्ट सहित उनचास हजार दो सौ रुपए नकदी भी बरामद की गई। क्राइम ब्रांच की टीम को सूचना मिली थी कि पीथमपुर किशनगंज क्षेत्र में एक व्यक्ति सफेद रंग के स्विफ्ट कार से घूम घूम कर अवैध मादक पदार्थ ब्राउन शुगर की ग्राहकों को डिलीवरी कर रहा है। सूचना पर क्राइम ब्रांच इंदौर की टीम पीथमपुर किशनगंज इलाके में भ्रमण व निगरानी हेतु रवाना हुई, जहां पर पतारसी कर संदेही वाहन सफेद रंग की car MP zero nine C X nine seven five five नजर आने पर श्री सिटी कॉलोनी गेट से 100 मीटर दूरी पर रोक कर चेक किया, जिसमें मोहम्मद सऊद पिता मोहम्मद यूसुफ उम्र उनसठ वर्ष निवासी 216 चौपाटी भाटखेड़ी महू जिला इंदौर सवार था। आरोपी के पास अवैध मादक पदार्थ ब्राउन शुगर होने की सूचना पर विधिवत कार्रवाई करते हुए आरोपी की तलाश ली गई, जिसके पास से 50 ग्राम ब्राउन शुगर व तिरालीस हजार पाँच सौ रुपये नगद बरामद हुए। ब्राउन शुगर को बेच बेच कर यह पैसे आरोपी ने ग्राहक से लिए थे। अवैध मादक पदार्थ बेचने के जुर्म में आरोपी मोहम्मद सऊद को गिरफ्तार किया। Car M P zero nine C X nine seven five five तथा नकदी को भी जब्त किया गया। आरोपी के विरुद्ध थाना क्राइम ब्रांच जिला इंदौर में एनडीपीएस एक्ट की धारा आठ बटा इक्कीस के तहत अपराध क्रमांक सोलह बटा बीस कायम किया जाकर विवेचना में लिया गया। आरोपियों से कुल 120 ग्राम ब्राउन शुगर कीमती करीबन 12 लाख रुपए, चार मोबाइल फोन, उनचास हजार दो सौ रुपए नकद व एक चार पहिया वाहन जब्त किए गए हैं। आरोपी कहां से मादक पदार्थ लाते थे तथा किन किन लोगों को सप्लाई करते थे, इस संबंध में विस्तृत पूछताछ की जा रही है। INBCN news के लिए जनपद इंदौर से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।